हाय एवरीवन, कैसे हो आप सब? आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है, वेलकम है। जो मैं मेकअप की सीरीज शुरू की है, यानी कि मेकअप मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप सिखाना शुरू किया है, उसमें मैंने आपको बता दिया है कि सीटीएम कैसे करेंगे, साथ में आप कलर करेक्टर का कैसे यूज करेंगे। आपने वो वीडियो नहीं देखे हैं तो उनका लिंक मैं आपको नीचे दे दूंगी, आप चेक कर लीजिएगा, या फिर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर जा करके मेरी प्लेलिस्ट चेक कर सकते हो, जिसमें मैंने online beauty parlour course makeup करके प्लेलिस्ट बना दी है। अब मैं आपको बताती हूँ कि आप किस तरह से अपनी स्किन के हिसाब से फाउंडेशन चूज करोगे, या फिर आप किसी का मेकअप कर रहे हो तो आपको किस हिसाब से फाउंडेशन चूज करना है। फाउंडेशन गाइस कई तरह से आते हैं, जैसे ऑयल बेस पे आता है, वाटर बेस पे आता है, स्टिक में आते हैं, लिक्विड फाउंडेशन आते हैं और साथ में कॉम्पैक्ट फाउंडेशन भी आते हैं। लिक्विड फाउंडेशन आप इजिली आराम से लग जाते हैं, जैसे आपने इस तरह से देखा होगा कि ये लिक्विड फाउंडेशन होते हैं आते हैं, ठीक है। और अब आपको बता रही हूँ कि स्टिक फाउंडेशन किस तरह से आते हैं। जैसे ये वाले स्टिक फाउंडेशन होते हैं, ये आपका फाउंडेशन का भी वर्क करते हैं, साथ में आपका ये कलर करेक्टर का भी काम करते हैं और काफी रिजनेबल रेट में भी आपको मिल जाएंगे। तो ये स्टिक फाउंडेशन कलर आते हैं। ये इस तरह से मैंने पिछली बार वीडियो में कलर करेक्टर दिखाया था तो उसमें इस तरह से आपको दिखाए थे, और वो वीडियो नहीं देखा है तो आप जरूर चेक करिएगा। तो ये है स्टिक फाउंडेशन, ठीक है। और ये कलर करेक्टर भी है, साथ में ये फाउंडेशन का भी काम करते हैं, यानी आप इनसे पूरा मेकअप भी कर सकते हो। अब मैं आपको कॉम्पैक्ट फाउंडेशन दिखा रही हूँ। जैसे ये वेट एंड वाइल्ड का कॉम्पैक्ट फाउंडेशन है, ये आपको इस तरह से मिलेगा। ये इसमें स्पंज होगा और ये इसमें फाउंडेशन होगा। ये कुशन फाउंडेशन कहलाता है। ये आप इसको इस तरह से दबाओगे ना तो फाउंडेशन आपके इसमें आ जाएगा। इस फाउंडेशन को अगर जब आप लगाते हो तो आपको कॉम्पैक्ट की भी इतनी जरूरत नहीं पड़ती है, और ये आप आराम से इस तरह से दबा दबा करके पूरे फेस पे लगा सकते हो। काफी इजी है और बहुत ही अच्छा है। इसको आपने कई बार मेरे मेकअप में यूज करते हुए देखा होगा। तो ये है वेट एंड वाइल्ड का कुशन फाउंडेशन, इस तरह से। और इसी में आपको यहाँ पर आपको ये स्पेस मिल जाएगा, आप इस पे रख दो। तो मैं बता रही थी आपको फाउंडेशन किस तरह से आते हैं। अब आपको इस तरह से समझ में आ गया होगा कि आप फाउंडेशन अलग अलग तरीके से ले सकते हो, और फाउंडेशन स्किन के हिसाब से आते हैं। अगर आपकी ऑयली स्किन है तो आप ऑयली स्किन के हिसाब से लोगे, यानी कि ऑयल कंट्रोल वाले। अगर आपकी स्किन ड्राई है तो आप ऑयल बेस के फाउंडेशन लोगे जिनमें थोड़ा सा ऑयल है। अब मैं आपको बताती हूँ कि आप स्किन के हिसाब से किस तरह से फाउंडेशन चूज करोगे। फाउंडेशन में भी कई कलर आते हैं, जैसे व्हाइट टोन के फाउंडेशन आते हैं, येलो टोन के फाउंडेशन आते हैं, रेड टोन के फाउंडेशन आते हैं। तो आज मैं आपको कुछ फाउंडेशन दिखा रही हूँ, साथ में आपको मैं ये भी बताऊंगी कि किस स्किन पर किस तरह से आप फाउंडेशन यूज करो। फाउंडेशन में भी दो क्वालिटी आती है, जैसे कि हाई कवरेज फाउंडेशन और लो कवरेज फाउंडेशन। कुछ फाउंडेशन बहुत ज्यादा लाइट होते हैं जो स्किन पर लगा लो बिल्कुल पता भी नहीं चलते हैं। कुछ फाउंडेशन होते हैं जो हाई कवरेज होते हैं, जैसे उनको आप लगा करके बिल्कुल आपका फेस स्मूथ सा हो जाता है। उन फाउंडेशन का यूज आप ब्राइड के करते हो या आप डार्क मेकअप कर रहे हो या नाइट मेकअप है, उस समय हाई कवरेज फाउंडेशन यूज किए जाते हैं। और वैसे भी ये अपने अपने ऊपर है कि किसी को हाई कवरेज फाउंडेशन पसंद आते हैं, किसी को बिल्कुल लाइट फाउंडेशन पसंद आते हैं। ये आप अपने हिसाब से ले सकते हो।
बीबीसीसी क्रीम का भी यही काम है, ये बिल्कुल लाइट कवरेज आपको देती है। जैसे आप कॉलेज जाते हो या आप शॉपिंग में जा रहे हो या आपको डे फंक्शन है तो आप बीसीसी क्रीम से भी मेकअप कर सकते हो। आज मैं आपको कुछ फाउंडेशन के कलर दिखा रही हूँ, जैसे कि ये लिक्विड फाउंडेशन में, ये देखो आप, जैसे ये येलो टोन में है फाउंडेशन, ये देखो। और जब भी आप फाउंडेशन लेते हो ना तो आप अपनी स्किन पर यहाँ पर लगा करके चेक कर लो। आपको जब यहाँ लगाते हो ना तो आपको एग्जैक्टली कलर का समझ में आता है। आप हाथ में मत लगाओ, मैं कई बार वैसे भी बताती हूँ, हाथ में लगाने से हाथ की स्किन का कलर और फेस की स्किन का कलर डिफरेंट होता है। तो आप जब भी फाउंडेशन लेने जाओ ना तो आप यहाँ पर लगा करके चेक कर लो। वैसे अगर आप फाउंडेशन चेक करने जाओगे तो ट्रांसपेरेंट बॉटल है तो आपको ऊपर से भी दिख जाएगा कलर और आपको समझ में आ जाएगा कि मेरी, ये मेरी स्किन टोन पे जाएगा कि नहीं जाएगा। ठीक है, तो ये देखा। और अब मैं अपनी स्किन से थोड़ा डार्क टोन पे दिखा रही हूँ। देखो ये ज्यादा ही येलो इसलिए हुए है, ये फिटमी का है, दिख रहा है आपको, ये मेरी स्किन को और डार्क कर देगा, है ना। अब मैं सी वी थ्री का दिखा रही हूँ, ये काफी अच्छा फाउंडेशन है गाइस, ये ऑयली स्किन वालों के लिए बहुत ही ज्यादा अच्छा है। और इसका आप टोन देखो, ये व्हाइट टोन पे है, तो ये मेरी स्किन पे ज्यादा ही व्हाइट जा रहा है, ये ज्यादा डार्क जा रहा है और ये वाला टोन सही जा रहा है। ये देखिए। अब फाउंडेशन लगाने का मैं आपको तरीका बता रही हूँ कि आप फाउंडेशन किस तरह से अपनी स्किन में लगाओगे। अगर आपके पास लाइट फाउंडेशन आ गया है और एक आपके पास डार्क है या आपके पास कोई डार्क कॉम्पैक्ट है तो आप दोनों को इस तरह से मिक्स कर लो और आपको टैप टैप करना है इस तरह से डॉट डॉट। तो फाउंडेशन लगाने के लिए आप इस तरह से ब्यूटी ब्लेंडर भी ले सकते हो या आप ब्रश भी ले सकते हो।
फाउंडेशन के ब्रश इस तरह से पफी से आते हैं, थोड़े से इस तरह से बड़े से होते हैं, जिनसे आसानी से फाउंडेशन लग जाए। अगर आप मेकअप कर रहे हो या मेकअप सीख रहे हो तो आपके पास इस तरह से ब्रश होने चाहिए। इनसे आप कम्पैक्ट या लूज़ पाउडर भी सेट कर सकते हो, लगा सकते हो। और ब्रश भी है और आपके पास ब्यूटी ब्लेंडर भी है तो आप ब्रश से फैलाने के बाद ब्यूटी ब्लेंडर से अच्छे से फाउंडेशन को सेट कर दो। ये जैसे मैंने कर दिया है, इस तरह से पूरे को फाउंडेशन को सेट कर देंगे।
देख सकते हो पूरे फेस में अच्छे से फाउंडेशन मिक्स हो गया है। फाउंडेशन जब भी आप लगाओ आप कान में, नेक पे जरूर अप्लाई करो। जितना भी आपका खुला एरिया है आपको पूरे में फाउंडेशन लगाना होगा। फाउंडेशन के बाद अब बारी आती है कम्पैक्ट की। कम्पैक्ट लगाने के लिए आप या तो केक कम्पैक्ट में ले सकते हो या फिर आप लूज पाउडर ले सकते हो।
लूज पाउडर भी आपको कई शेड में मिलेंगे, जैसे व्हाइट टोन में, येलो टोन में, आप उसको भी अपनी स्किन के हिसाब से लोगे। फाउंडेशन से एक टोन लाइट ही हम कम्पैक्ट का यूज करेंगे। अगर आप लूज पाउडर ले रहे हो तो आप जैसे इस तरह से ले सकते हो, जैसे ये बनाना पाउडर है, मेकअप रेवोल्यूशन का है, ये बनाना पाउडर है और आप आपको दिखा रही हूँ एस क्यू का, और इसका टोन देख सकते हो व्हाइट टोन में है। और ये आप लैक्मे का देख सकते हो, लैक्मे का जो है ये हल्का सा पिंक टोन लिए हुए है, ठीक है। और या फिर आप के कम्पैक्ट में भी जा सकते हो। तो जैसे मैं ग्लैम 21 पे 21 पे जाऊंगी और ये आप देख सकते हो जो मैंने फाउंडेशन लगाया है उससे एक शेड लाइट है। अब इसको लगाने का तरीका, या तो इसमें जो स्पंज मिला है आप उसी से लगा लो, या फिर आप ब्रश ले सकते हो, या आप ब्यूटी ब्लेंडर भी ले सकते हो। कम्पैक्ट को ना बहुत ज्यादा नहीं लगाना, इसको इस तरह से बस हल्के हल्के से ही लगाना है। अब इसको लगाने के बाद आपको क्या करना है, वो ब्रश लेना है और उससे आपको अच्छे से मिक्स कर देना है। ये देखिए कंपैक्ट लगते ही फेस में कितना अच्छा सा ग्लो आ गया है ना। तो मेरी समझ से अब आपको समझ में आ गया होगा कि फाउंडेशन आप किस तरह से अपनी स्किन के हिसाब से चुने और कंपैक्ट आप किस तरह से लगाएं। फाउंडेशन आप जब भी लगाते हो तो आप अपनी स्किन टोन के ही हिसाब से लोगे, नहीं तो वो आपके कलर को ग्रे कर देगा, यानी कि पैची पैची हो जाएगा और आपका कलर डार्क लगने लगेगा। तो आज आपने देखा कि किस तरह से आप फाउंडेशन चूज कर सकते हो। इसलिए फाउंडेशन अच्छे से चूज करना जरूरी है। अगर आप फाउंडेशन अच्छे से चूज नहीं करोगे तो वो आपके कलर को ग्रे कर देगा, यानी फाउंडेशन लगाते ही कहते ना कि चेहरा मेरा डार्क डार्क लगने लगा, तो वो इसी से लगने लगता है कि आपकी स्किन के टोन के हिसाब से नहीं होगा। साथ में अगर आपकी स्किन ड्राई है, ऑयली है, इस बात का भी आपको ध्यान रख करके फाउंडेशन लेना पड़ेगा। और जितने भी मैंने फाउंडेशन और कॉम्पैक्ट दिखाए हैं उनका लिंक मैं आपको नीचे दे दूंगी। अगर आपको चेक करना है कि मैंने कौन कौन से यूज किया है या आपको लेना है तो आप लिंक जरूर चेक कर लीजिएगा। साथ ही मैं जो पहले के वीडियो है मेकअप वाले, यानी कि आप सीटीएम किस तरह से करो और कलर कैरेक्टर का किस तरह से यूज करो, उन वीडियो का भी लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। अगर आपके कुछ भी क्वेश्चन है तो आप मुझसे इंस्टा पर आकर के पूछ सकते हो। इंस्टा पे मुझको फॉलो किया कि नहीं, अगर नहीं किया है तो कर लीजिए, वहां पर आकर आप मुझसे कुछ भी क्वेश्चन पूछ सकते हो। इंस्टा की आईडी मेरी ये है। तो मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में कि आप किस तरह से कंटूरिंग करोगे, साथ में बेकिंग क्या होती है, बेकिंग किस तरह से करोगे, हाईलाइटर किस तरह से यूज करोगे और कंटूरिंग किस तरह से करोगे। तो नेक्स्ट वीडियो में आपको यही सब मैं बताऊंगी। तो मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, love you, take care, अपना ध्यान रखिए।